बिहार के सेखोफूर सराय थाना अंतरगत ये घटना है जहां एक लड़की को जो है दहेज के कारण दहेज लोभियों ने मौग के घाट उतार दिया है ऐसा हम नहीं हमारे साथ देखते हैं लड़की के परीजन है इसे हम जानने का परियास करेंगे कि अखिर घटना जो है कैस कैसे कैसे क्या क्या हुई थी क्या अब फिया अप्री मेरा नाम सृकांत कुमार हुआ घर है मेरा घर बेलडदा है जो कि दोशिख डिटना हुआ कैसे कैसे गटना उब जर्ट किराई के हम साधी के बेखो पुरसराय से पूरा जिला में पड़ता है वही हम साधी किये हैं कल 6 बजे मेरा फोन पर कॉल आता है एक साल एक साल एक महिना दो महिना यहीं लगबग हुआ है दो दिसंबर को हम साधी किये हैं डिक्षे चार महिने का एक बच्चा जो के नाम लग्टी है मेरा भांजा मेरा बगना है कि एक साल पहले ही जो है महिला की साधी हुई थी और देखा जाए तो भी चार महिने की मासुम बच्चा है अब उसका भरन पॉसन कैसे होगा अगबान जो है उसका देख रिप कैसे करेंगे यह तो समय ही बताएगा पकि कैसे कैसे घटा क्या हुआ था वह बताएंगा जी घट मिलकर के साज जिसके तहट इसका हत्या कर दिया जीजिए जब गाउवालों ने सेखोपूर सराय के कुछ लोगों ने हमें कॉल किया तब हमें हां तब कुछ लोग ने बहुत तरह की बात बोलुरे हैं lled कुछ लोग बोल कि जो है किसी भी प्रकार की जो है फोन या कॉल किसी भी प्रकार से संपर्क नहीं कर पा रही थे यहां से घटना हो गया है इसके पहले कभी आपकी बहन जो थी आप लोगों के कान में कभी ऐसा सुतना दी थी कि हमें हमें जो यहां परताजित किया जाता है यह दहेज के कारण सब्सक्तों जो हमको बार बार परिसांद करते हैं का उनके जो हाएक जो मेरा बहान ठी उसका एक गवत्ति इसका भायशुर असास पूरे परिवार उसको पती उसका था उसका देबर था लोग प्रताइट और करते आपको दो मेना पहले बताई थी है उसे पहले आप लोगों कार में ऐसा सुचना जो है कितने बार मिला था एक दो बार मिला था और फिर लाश्ट में यही अंजाम तेस्ट आप लोग आरोप लगा रहे हैं कि दहेज भी हमसे मांगा जा रहा था इसमें कितना सचाई जी बिल्कुल कुछ अभी कुछ दिन पहले मेरा बहन गई थ माई के गई थी तब कुछ दिन पहले हम उसको मने के बोला था कि भाईया मेरे पास प्रोब्लम है तो परिसान करते हैं घरवालों तो उनको कुछ पैसे हम दे करके भी भेजे थे पैसा गारी पैसे का पैसे बार-बार उसको मेंटली टॉचर किया जाता था आभी समझ सकते ह हमें हमें पता है हमें मन की इतना अनुभब है क्योंकि जब देखें तो उसका गला में जो है निसान हमें यह लगता है कि उसको गला घोट करके हत्या कर दिया या तो उसको फंदा लगा कर लगा ऊत्या कर दिया है और लड़की को मौत टिखाट उतार गया यह तो हम सरकार से नयाय चाहते हैं परसासंस नयाय चाहते हैं हमारे मुखमंत्री नितिष कुमार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ऐसा कब तक बेटी का हत्या होता रहेगा कब तक बेटी ऐसा मौटके खाद उतरते रहेंगे बेटी बाहन हाँ जो है बली ना चड़े इसके लिए जो है सरकार जो नियम लगाती है कि दहेज का जो लोभी होते हैं उनपर कानून करवाई होना चाहिए तो आप क्या चाहते हैं कानून से हमें नयाय चाहिए जो हाँ जो ऐसा किया है वो तो मेडिकल रिपोर्ट बताएगा क्योंकि हम तो इसके बारे में इन लोगों को जो है क्या जानकारी है क्या नाम हुआ चाहिए आपका हमको सुदादेवे कहा घर है गर बरव दिगा प्यारेपूर प्यारे पूर्ण जिस लड़की की मिर्तु हुई है वो आपके कौन है वह हमको बैटा के साली है क्या मझे आप सभी में प्रफटी नहीं काम करती है आपको भी खिलाएंगे तुमको बच्चा की खिलाएंगे तो बल देखे एक जनवरी कोहां से मैं के ही से लड़की आएं तो हमको बहुत भाईया जी से पैसा माँगे दस जर पर भाईया दिख चला कि बच्चा के देखवाल करें करें लेगें हमक कारण है यह दम सचाई है अभी जो है बिल्कुल दिखाईएगा अभी हम जिला परसासन से कुरा जो कर सकते हैं सेकोपूर साय थाना के बगल में ही मौजुद हैं और यहां जो है सारे पीडित परिवार जो है यहां आयत है कानून से न्याय के लिए गुहार लगाने के भी बेटी को जो है बली का बकरा बना रहे हैं तो इस पर जो है कुछ कानूनन करवाई होना चाहिए वाकि सभी का बहुत बहुत अभार धन्यवाद चैहिंद